हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में exercise 4.3 का question no. 7 करेंगे। Yamini and Fatima, two students of class 9th of a school, together contributed rupees 100 towards the Prime Minister's Relief Fund to help the earthquake victims. Write a linear equation which satisfied this data. और आपको एक हिंट दे दी है कि जो उन्होंने मनी कंट्रीब्यूट की है उसे x rupee and y rupee की टर्म में आपको लेना है और उस डेटा को लेके आपको ग्राफ बनाना है। So let's solve this question. Let money contributed by Yamini rupees X and the money contributed by Fatima is rupees Y. ये आपको मानना है। अब दोनों ने मिला के कितनी रुपीज़ कलेक्ट करें हैं? 100 रुपी। तो हम एक इक्वेशन बना देते हैं x plus y is equal to 100। ठीक है, rupees x plus y rupees y is equal to 100। ये हमने एक इक्वेशन ली। अब इस इक्वेशन को लेके इसका ग्राफ बनाना है, तो पहले इसके सॉल्यूशन निकाल लेते हैं। So let x is equal to 50। अगर x की वैल्यू 50 होगी तो इसमें y की वैल्यू क्या आएगी? 50 plus y is equal to 100। So y की वैल्यू आ गई 100, 5 को 50 को शिफ्ट कर दो, so y is equal to 50। दूसरा एक और एक पॉइंट चाहिए हमें, तो let x is equal to 25। So y की वैल्यू क्या आएगी? 25 plus y is equal to 100। So y की वैल्यू आई 100 माइनस 25, y की वैल्यू आ गई 75। ठीक है, अब हमारे पास इसकी टेबल बनानी है। चलो इसकी टेबल बना देते हैं एक। ये टेबल बनी, तो ये x ये y। अगर x की वैल्यू 50 तो y की वैल्यू 50 आई, x की वैल्यू 25 तो y की वैल्यू आई 75। अब इस डेटा को लेके इसका ग्राफ ड्रॉ किया। देखो इसका जब ग्राफ बनाएंगे तो इसका स्केल कैसे लेंगे, क्योंकि यहाँ पर 50, 75, 100 ऐसी वैल्यू आ रही है, तो ये 0, 25, 50, 75, 100, 25, 50, 75, 100, इस तरीके से आपको एक स्केल लेना है। अब x एंड y दोनों 50 हों तो देखो ये 50 x पर और y पर 50 पॉइंट लग गया। दूसरा 25 एंड 75, देखो ये 25 x की वैल्यू y की वैल्यू 75, इन दोनों पॉइंट को मिला के ये स्ट्रेट लाइन आई। और यहाँ पर आपको रखना है x plus y is equal to 100। This is the solution of question number 7।